सो हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel. तो आज की वीडियो के अंदर हम जो पैटर्न डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, उसका नाम है double bottom sorry double top pattern. Double bottom हमने लास्ट वीडियो में दोस्तों डिस्कस किया था, अगर आपने नहीं देखा है तो आप आई बटन पे जाके वीडियो देख लेना, आपको क्लियर आउट हो जाएगा। हम वीडियो आई बटन पे लगा देते हैं। सो राइट, यहाँ पे आप देखो डबल टॉप, आपको क्लियर हो रहा है कि डबल टॉप यानी ये पैटर्न ऑलवेज टॉप पे बनेगा। फॉर एग्जाम्पल चार्ट मूव कर रहा था और ये पैटर्न फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे बना, तो इसके बाद मार्केट के अंदर कौन सा साइन आ सकता है, बियरिश साइन आ सकता है। ये कैसा पैटर्न होने वाला है दोस्तों, यहाँ पे आप पुट बाय करोगे, इस पैटर्न को बनने के बाद आप पुट बाय करोगे, यानी आप सेलिंग का आपका यहाँ पे टारगेट रहने वाला है। सो राइट, हम पूरा डिस्कस करेंगे कैसे पैटर्न फॉर्म होता है ना, आपको कैसे यहाँ पे एंट्री लेनी है, कहाँ का स्टॉप लॉस रखना होता है। तो जैसा सिंपल क्रिएट हो रहा है कि double bottom sorry double top यानी टॉप, फॉर एग्जाम्पल मार्केट आ रहा है अपसाइड की तरफ एंड यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करता है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर रेजिस्टेंस फेस करता है। यहाँ पे कौन होंगे दोस्तों, सेलर्स होंगे। एंड यहाँ पे इस पर्टिकुलर पॉइंट से कौन मार्केट को अपसाइड लेके जाएगा, यहाँ से अपसाइड लेके जाएगा बायर्स। तो यहाँ से सेलर्स ने मार्केट को थोड़ा डाउन साइड की तरफ लेकर के आया almost forty to fifty percent, and यहाँ से बायर्स ने अगेन मार्केट को अपसाइड की तरफ लेके गए। एंड यहाँ पे दोस्तों बनेगा सेकंड टॉप, यहाँ पे बनेगा सेकंड टॉप। अगर ये सेकंड टॉप बनता है all around this level, and आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे जैसे फॉर्म होगा इसके बाद यहाँ पे कौन आएंगे दोस्तों, सेलर्स एक्टिवेट हो जाएंगे। अगर सेलर्स यहाँ पे एक्टिवेट होते हैं तो यहाँ से अगर मार्केट डाउन साइड की तरफ जाता है तो ये नेकलाइन ब्रेक होने के बाद ये नेकलाइन ब्रेक होने के बाद फॉर एग्जांपल ये रिटेस्ट करता है मार्केट इस तरीके से। एंड यहाँ पे दोस्तों अगर ये रेड कैंडल फॉर्म करता है, यहाँ पे रेड कैंडल फॉर्म करने के बाद आप यहाँ पे एंट्री बना सकते हैं इस पर्टिकुलर पॉइंट पर, यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस रहने वाला है। देखो इतना सिंपल नहीं है जितना सिंपल मैंने आपको बता दिया। सिंपल आपको समझाने के लिए कि double top pattern होता क्या है। तो सिंपल है, double top pattern कुछ इस तरीके से बनने वाला है। एंड जैसे आप ये रेजिस्टेंस है इसको ब्रेक करेंगे, आप यहाँ पे इतना आपको क्लियर आउट हो चुका है। ये एक लेवल होगा, ये रेजिस्टेंस लेवल होगा जहाँ पे कौन दोस्तों होने वाले हैं, यहाँ पे होने वाले हैं सेलर्स। एंड दोस्तों यहाँ पे ये पैटर्न हम डिस्कस करेंगे तीन तरीके से, जैसा कि हमने लास्ट डबल बॉटम पैटर्न भी तीन तरीके से डिस्कस किया था, ये वाला पैटर्न भी हम तीन तरीके से डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको समझना होगा प्राइस एक्शन। फॉर एग्जाम्पल देखो ये पर्टिकुलर लेवल है, हम लेके चलते हैं, ये है अठारह हज़ार का लेवल, जहाँ पे निफ्टी का अगर हम एग्जाम्पल लें तो निफ्टी का अगर अठारह हज़ार का लेवल है, यहाँ से मार्केट अपसाइड की तरफ जा रहा था और ये लेवल आ गया फॉर एग्जाम्पल अठारह हज़ार एक सौ। तो यहाँ पे क्या है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, यहाँ से यहाँ तक कौन मार्केट को अपसाइड लेकर के जाएगा, यहाँ से यहाँ तक मार्केट को अपसाइड लेके कौन जाएगा, बायर्स। जब मार्केट के अंदर सेलर्स वीक होंगे तो बायर्स एंटर करेंगे एंड यहाँ पे बायर्स मार्केट को अपसाइड की तरफ लेके जाएंगे, राइट। यहाँ पे इस पर्टिकुलर पॉइंट से कौन, यहाँ से इस मतलब पैटर्न के अकॉर्डिंग मैं आपको समझा रहा हूँ प्राइस एक्शन कैसे आपको देखना है। तो राइट यहाँ पे कौन वीक होंगे, यहाँ पे इस पर्टिकुलर पॉइंट पे कौन वीक होंगे, बायर्स वीक होगा। यहाँ पे कौन स्ट्रॉन्ग होगा, सेलर स्ट्रॉन्ग होगा इस पर्टिकुलर पॉइंट से। एंड अगेन यहाँ से बायर्स क्या करेंगे, मार्केट को पुश करेंगे, ट्राई करेंगे अपसाइड की तरफ लेके जाने के लिए। एंड अगर यहाँ पे सस्टेन कर जाते हैं एंड बायर्स मार्केट को दोस्तों अपसाइड की तरफ लेके चले जाते हैं कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पे आपका double top pattern नहीं बनने वाला है। सिंपल सा मैं आपको बता दूं। बट अगर क्या होता है कि यहां से इस पर्टिकुलर पॉइंट से अठारह हज़ार एक सौ का लेवल मैं लेके चलता हूं, दस बीस पॉइंट अपसाइड हो सकता है, एक सौ दस हो सकता है, या फिर एक सौ for example eight zero nine zero, यानी दस बीस पॉइंट अपसाइड हो सकता है, डाउन हो सकता है। तो उसके अराउंड अगर ये रिजेक्शन यहाँ से फेस करेगा फॉर एग्जांपल इस लेवल से, एंड यहाँ से डाउन साइड की तरफ मार्केट आ रहा है, तो आपको क्या देखना है, वहां पे सेलर्स की स्ट्रेंथ ज्यादा थी या फिर नहीं। अगर यहाँ कहीं से मार्केट रिवर्स करने की कोशिश करता है तो आपको एंटर नहीं करना है, आपको इंतजार करना है। एंड दोस्तों आपको वेट करना है इस पर्टिकुलर लेवल का। जैसे लेवल ब्रीच होता है इस वाले लेवल के आसपास, एंड यहाँ से मार्केट रिटेस्ट करेगा इस लेवल को, और यहाँ पे आप एंटर करोगे इस वाले पर्टिकुलर पॉइंट पे। आप कहाँ के लिए एंटर करोगे दोस्तों, आप पुट साइड की तरफ एंटर करने वाले हो। अभी हम चार्ट पे चलेंगे। एंड दोस्तों एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस पैटर्न को समझने के लिए एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है देखो मार्केट के अंदर जब भी सेलिंग आती है, अगर आप trading करते हो तो आपको एक चीज पता होगी, जब भी मार्केट के अंदर सेलिंग बिहेवियर आना होता है तो मार्केट क्विक, यानी सेलिंग जब भी आती है क्विक मूवमेंट के साथ आती है। ऐसा नहीं होता है कि मार्केट कुछ इस तरीके से फंस फंस के मार्केट चला होता है, फंस के फिर यहाँ पर ग्रीन कैंडल बना दी, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, कुछ इस तरीके से, यानी फंस फंस के मार्केट बिल्कुल भी नहीं चलता सेलिंग बिहेवियर के उस पर। तो हम यहाँ पे आपको लाइव चार्ट पे चलते हैं, हम trading व्यू ओपन करते हैं। तो राइट यहाँ पे देखो आप, आपको कैसे मार्केट को समझना है। अल्टीमेटली देखो अगर आपने प्राइस एक्शन समझ लिया तो देखो आपको कोई भी पैटर्न आपको माइंड में रखने की रिक्वायरमेंट नहीं है कि भाई ये डबल टॉप पैटर्न इसका नाम है या फिर इसको हम डबल टॉप के नाम, डबल बॉटम के नाम से जानेंगे। आपको सिंपल सा कैंडल को समझना है, बिहेवियर को समझना है चार्ट के कि हो क्या रहा है चार्ट पे। डेफिनेटली आपको कोई भी पैटर्न जानने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी, आप सिंपली चार्ट देख करके बता पाओगे कि भैया यहाँ पे हम एंटर करेंगे। बट पैटर्न के अकॉर्डिंग अगर आपको ट्रेड लेना है तो आपको वहां पे रिटेस्टिंग का वेट करना है। सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं हम यहाँ पे, आप देखो इस पर्टिकुलर पॉइंट से मार्केट ने रिजेक्शन लेने की कोशिश करी। यहाँ पे देखो अगर आपको समझ आ रहा है, यहाँ पे देखो इस पर्टिकुलर पॉइंट से, यानी ये लेवल है उन्नीस हज़ार आठ सौ अस्सी के आसपास के लेवल है। यहाँ से निफ्टी में रिजेक्शन आया, एक बार रिजेक्शन आया, थोड़ा डाउन आया मार्केट, एंड यहाँ से बायर्स ने अगेन ट्राई करा मार्केट को इस पर्टिकुलर पॉइंट से, बायर्स ने ट्राई करा मार्केट को अपसाइड की तरफ ले जाने के लिए एंड लेकर के भी गए। बट क्या हुआ, ये लेवल ब्रेक कर पाए क्या, इससे ऊपर गए? नहीं, इससे ऊपर नहीं जा पाए। तो हमारा यहाँ पे कौन सा पैटर्न दोस्तों एक्टिवेट हो जाएगा, डबल टॉप। एंड जैसा कि मैंने आपको बताया ये ऑलवेज होगा दोस्तों, बियरिश पैटर्न होगा, double top pattern bearish होगा एंड टॉप पे बनेगा, ये बॉटम पे नहीं बनेगा, ये टॉप पे बनेगा। जो बॉटम पे बनेगा उसको डबल बॉटम पैटर्न कहते हैं। तो यहाँ पे देखो ये पर्टिकुलर पॉइंट देखो, ये ब्रेक किया ये लेवल ब्रेक किया, आप देख पा रहे हैं ये लेवल ब्रेक किया एंड रिटेस्ट भी किया दोस्तों। जैसे रिटेस्ट किया आप यहाँ पे एंटर बना एंट्री करते एंड इसके हाई के स्टॉप लॉस के साथ, एंड यहाँ पे देखो आपको एक पुट साइड की तरफ काफी अच्छा ट्रेड देखने को मिलता। तो आपको क्या चीज यहाँ पे समझ आ रही है दोस्तों, मैं पैटर्न आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, इससे आपको क्या चीज समझ आएगी। आप एक चीज देखो, यहाँ पे पर्टिकुलर पॉइंट पे देखो, ये बायर्स ने मार्केट को अपसाइड तरफ लेकर गए, यहाँ से रिजेक्शन फेस किया, बट अगर बायर्स की स्ट्रेंथ ज्यादा होती, अगर बायर की स्ट्रेंथ ज्यादा होती, थोड़ा रिट्रेसमेंट के बाद बायर्स ऐसे मार्केट को अपसाइड की तरफ ब्रेक करते हुए अपसाइड की तरफ लेके चले जाते। तो यहाँ पे किसकी स्ट्रेंथ वीक है, यहाँ पे बायर्स की स्ट्रेंथ वीक है। तो आपको क्या चीज दिख रही है कि भैया आज के दिन हम बाय तो नहीं करेंगे, यानी आज के दिन हम सी ई यानी कॉल ऑप्शन बाय तो नहीं करने वाले हैं। तो हम कहाँ जाएंगे, हम पी ई साइड का ट्रेड फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। तो ये चीज देखो लाइव मार्केट पे आपको नहीं दिखने वाली। जब आप लाइव मार्केट को देखोगे तो आपको किस चीज का यूज करना है, आपको स्टॉप लॉस का यूज करना है, क्योंकि देखो पैटर्न फॉर्म होगा उसके बाद पैसा बनेगा, बट अगर आप अपना प्राइस एक्शन अच्छे से यूज करोगे तो आप उससे पहले भी पैसा कमा सकते हो। वो कैसे, ये देखो इस पर्टिकुलर पॉइंट से मार्केट ने रिजेक्शन लेना स्टार्ट किया था। यहाँ पे आपको क्या समझ आ रहा है कि इस जोन में कहीं ना कहीं भैया सेलर बैठा है, इस जोन में कौन बैठा है, सेलर्स बैठा है। तो यहां से मार्केट अपसाइड की तरफ गया एंड यहां से मार्केट रिटेस्ट किया एंड इसके बाद मार्केट अपसाइड की तरफ जब गया, बट यहां पे सेलर्स ने मार्केट को डाउन साइड की तरफ पुश किया। तो यहां पे कैंडल देखो, यहाँ पे कैंडल देखो, मैंने आपको क्या बताया था जब हमने फर्स्ट यहाँ पे पार्ट डिस्कस किया था कि ये कैंडल जो बनता है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहेंगे जो ग्रीन कैंडल बना है इस ग्रीन कैंडल को हम कहते हैं दोस्तों कंफ्यूजन कैंडल। तो आपको क्या चीज क्लियर हुई कि भैया यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहा था, और मैंने क्या कहा था, जैसे ही इसका लो ब्रेक होगा, जैसे ही इसका लो ब्रेक होता है तो आपको एंट्री कर लेनी है उसी कैंडल के स्टॉप लॉस के साथ। देखो जो हम आपको यहाँ पे trading स्ट्रेटजी बता रहे हैं, जो आपको यहाँ पे हम trading बिल्कुल मेथड बिल्कुल इजी वाला बता रहे हैं। एंड यहाँ पे दोस्तों सबसे बड़ी चीज क्या होती है कि आपका जो स्टॉप लॉस होगा बहुत छोटा होता है, यानी एक मिनिमम सा स्टॉप लॉस आप ये मान के चलो दस से पंद्रह पॉइंट का स्टॉप लॉस निफ्टी के अंदर होने वाला है, दस से पंद्रह पॉइंट का, इससे बड़ा स्टॉप लॉस नहीं होने वाला है। एंड जैसा कि मैंने आपको रिस्क मनी मैनेजमेंट के अंदर समझाया है कि आपको एक से दो ट्रेड से ऊपर नहीं करने हैं। एंड अगर आप हमारी देखो, हमारा भी बीच में लॉस हुआ था, बहुत बड़ा लॉस, यानी ट्वेंटी लाख प्लस लॉस हो गया था। एंड हमने किस तरीके से उस लॉस को रिकवर किया, हमने क्या गलती करी, अगर आप भी जानना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, डेफिनेटली आपको हम पूरे डिटेल में समझाने वाले हैं। एंड आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपके पास ही है दोस्तों, किस तरीके से हम वो उस वीडियो में डिस्कस करें। अगर आप जानना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट डेफिनेटली कर देना। सो राइट, यहाँ पे ये डिस्कस हो गया हमारा double top pattern. तो आपको क्या करना है, मैंने जैसा कि आपको बताया, आपको कैंडलस्टिक देख करके आप यहाँ पे भी एंट्री बना सकते हैं, बट यहाँ पे थोड़ा सा रिस्की एंट्री हो जाती है। अगर आप प्रॉपर सेटअप का वेट करोगे तो आपकी एंट्री यहाँ पे बनेगी, बट अगर आप थोड़ी अग्रेसिव एंट्री करना चाहते हो तो यहाँ पे भी आप एंट्री बना करके यहाँ से यहाँ तक का प्रॉफिट कैप्चर कर पाओगे। बट उसके लिए आपको थोड़ा सा दोस्तों चार्ट को समझना होगा, कैंडल्स को समझना होगा। पहली जो हमने वीडियो डाली पार्ट वन वाली वीडियो, उसके अंदर हमने ये चीज़ डिस्कस करी है जिसमें हमने चार टाइप के कैंडलस्टिक के बिहेवियर को डिस्कस किया, वो डेफिनेटली देख लेना। सो now अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पे, जो हमारा नेक्स्ट टाइप रहता है इस कैंडल का, तो यहाँ पे देखो अभी हमें कोई एग्जांपल तो नहीं यहाँ पे देखने को मिलने वाला, आ, हम लाइव मार्केट में ही डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में एग्जांपल, बट मैं आपको एक बार समझा देता हूँ कि किस तरीके से पैटर्न फॉर्म होता है। सो फॉर एग्जाम्पल दोस्तों यहाँ पे देखो आ, हम जैसे ग्रीन और रेड से लेके चलते हैं ताकि आपको बहुत ईजी हो जाए समझने के लिए। मार्केट ने बायर्स को अपसाइड की तरफ लेकर गए एंड दो ये आप ये मत सोचना कि मैं बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन लगा रहा हूँ तो ऐसे नहीं मार्केट जाएगा, मार्केट ऐसे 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 अपसाइड जाएगा, राइट। इतना चीज़ आप क्लियर आउट पहले ही कर लेना। एंड यहाँ पे देखो फॉर एग्जांपल इस पर्टिकुलर पॉइंट से रिजेक्शन लिया मार्केट ने एंड यहाँ से बायर्स अगेन मार्केट को अपसाइड लेकर गए। मार्केट को मान ये वाला जोन मार्केट ने एक बार के लिए ब्रेक कर दिया, यानी यहाँ पे किसको ट्रैप किया, बायर को ट्रैप कर दिया। देखो ट्रैप होगा या नहीं होगा वो हमें बाद में पता चलेगा, बट अकॉर्डिंग टू this कि यहां से कंटिन्यूसली बाइंग मोमेंटम आ रहा है। बट यहां पे क्या होगा अगर इस पर्टिकुलर पॉइंट पे सेलर बैठा होगा। देखो इस जोन में मैंने आपको बताया कि जोन कभी भी एक लेवल डिस्कस नहीं कर सकते हम trading के अंदर, एक लेवल नहीं बता सकते कि अठारह हज़ार का एक लेवल है या फिर उन्नीस हज़ार का एक पर्टिकुलर पॉइंट कि उन्नीस हज़ार से ही मार्केट रिजेक्शन लेगा, दस बीस पॉइंट ऊपर नीचे भी हो सकता है। तो यहाँ पे एक अगर ये इस तरीके से डाउन साइड की तरफ आता है एंड इस लेवल से नीचे रेड कैंडल दोस्तों क्लोज करना स्टार्ट कर देता है, अगर रेड कैंडल क्लोज करना स्टार्ट कर देता है तो यहाँ पे किसकी स्ट्रेंथ है, सेलर्स की, एंड ये वाला पैटर्न स्ट्रांग हो जाएगा या फिर नहीं। यानी आपको अगर आप मतलब पुट साइड जाना चाहते हो तो क्या ये वाला पैटर्न स्ट्रांग होगा, डेफिनेटली स्ट्रांग हो जाएगा और आप अपनी एंट्री यहाँ पे बना लोगे एंड इसके हाई का स्टॉप लॉस के साथ एस एल। दोस्तों मैं ऑलवेज कहता हूँ, मैं विदाउट एस एल कभी भी trading आपको रिकमेंड नहीं करता हूँ। आपको ट्रेड लेना है विदाउट एस एल कभी भी ट्रेड नहीं लेना है, डेफिनेटली एस एल लगा करके। इवन अगर आप सिस्टम पे लगाना चाहते हो तो सिस्टम पे लगाओ, नहीं तो आप चार्ट पे लगा लो एंड जैसे आपके जोन पे आते हैं तो एग्जिट मारो और निकल जाओ, यानी स्टॉप लॉस आप एग्जिट मारो और निकल जाओ। सो now अगर ये ब्रेक करता है इस जोन को तो आप यहाँ से डेफिनेटली एंट्री करोगे। एंड अगर ये वाला लेवल देखो, पहला टारगेट आपका ये होगा इसका लो, अगर ये वाला भी ब्रेक करता है तो अगेन काफी अच्छा प्रॉफिट आपको देखने को मिले। ऐसे आपको एग्जांपल चार्ट पे देखने को मिलेंगे डेफिनेटली, बट यहाँ पे आपको थोड़ी अग्रेसिव एंट्री होती है इस वाली कंडीशन के अंदर, तो यहाँ पे आपकी एंट्री होगी इस जोन पे एंड आपका फर्स्ट टारगेट ये रहेगा एंड उसके बाद ही रिट्रेसमेंट करके डाउन साइड की तरफ जाता है तो आप प्रॉफिट बुक करोगे अपना। सो now देखो जो थर्ड टाइप है हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एंड अगर आपने ये सीख लिया तो आप देखो प्रॉपर trading के हिसाब से आप अपना स्टॉप लॉस मैनेज करोगे तो डेफिनेटली आप प्रॉफिटेबल बनने वाले हो। सो now यहाँ पे देखो फॉर एग्जाम्पल मार्केट अपसाइड की तरफ आया, सो, यहाँ पे इस पर्टिकुलर पॉइंट से एंड यहाँ से अगर सेलर्स डाउन की तरफ लेके जाते हैं मार्केट को, ये जोन है जैसे मैंने आपको बताया सेलर्स का जोन है, तो यहाँ से अगर मार्केट यहाँ से रिवर्स कर जाता है इस पर्टिकुलर पॉइंट से थोड़ा सा नीचे, यानी इसके पास भी नहीं आया बट उससे पहले ही रिजेक्शन फेस कर जाता है और यहाँ से डाउन साइड की तरफ जाता है, तो क्या आप इस पे एंटर करोगे? इवन आप यहाँ पे ही इसमें अपनी एंट्री बना लोगे एंड इसी के हाई के स्टॉप लॉस के साथ, ये वाला स्टॉप लॉस होगा जो आपका प्रीवियस स्विंग हाई है इसका स्टॉप लॉस होगा। इसका रीजन क्या है, देखो यहाँ पे मार्केट ने फॉर एग्जाम्पल हाई बनाया था एंड लो बनाया था, जैसे मैंने आपको बताया कि हाई बना रहा है बट मार्केट यहाँ पे मार्केट ने हायर लो भी क्रिएट किया, हाई तो बनाया बट हाई लो है वो, ठीक है, इससे तो ज़्यादा है बट इससे कम है, इस पर्टिकुलर पॉइंट से कम है, तो आप अपनी एंट्री यहीं कर लोगे। एंड अगर इसका ब्रेकआउट होता है पुट साइड की तरफ कुछ इस तरीके से, तो आप अगेन यहाँ पे दोस्तों री एंट्री बना सकते हैं। फर्स्ट टारगेट ये रहेगा, नेक्स्ट टारगेट जो नियरेस्ट जो भी इसका सपोर्ट जोन होगा वो रहने वाला है। बट अकॉर्डिंग टू this आप अपना थर्टी टू फोर्टी पॉइंट का टारगेट आप लेकर के चलो एंड इवन ट्वेंटी पॉइंट पे भी आप अपना बुक करो। One ratio two and one ratio one के टारगेट दोस्तों मार्केट के अंदर बहुत होते हैं अगर आप एक सिस्टमेटिक trading करना चाहते हो। एंड अगर देखो कभी कभी क्या होता है कि one ratio four, one ratio ten तक के भी टारगेट देखने को मिल जाते हैं। सो अकॉर्डिंग टू पैटर्न अगर वन रेशियो टू का भी टारगेट आपको मिलने लग रहा हो तो बहुत बेस्ट टारगेट है दोस्तों। सो now तो आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया दोस्तों double top pattern ऑलवेज कहाँ बनेगा, टॉप पे बनेगा भैया, बॉटम पे ये पैटर्न कंसिडर नहीं किया जाता है। बॉटम पे जो भी पैटर्न बनता है उसको हम कंसिडर करेंगे डबल बॉटम के पैटर्न के अकॉर्डिंग। सो now यहाँ पे देखो कोई और प्राइस एक्शन बन रहा हो, सो मैं आपको दिखा पाऊँ, यहाँ पे बन रहा है बट इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे। यहाँ पे देखो डबल टॉप बना, मार्केट आया, बट यहाँ पे देखो फेक रिटेस्ट नहीं किया, मतलब रिटेस्ट नहीं किया, यहाँ पे देखो ब्रेकआउट किया, बट यहाँ पे ब्रेकआउट किया, इस जोन पे ब्रेकआउट किया, उसके बाद डाउन साइड की तरफ गया एंड कितना ज्यादा शार्प फॉल किया। तो अब दोस्तों क्या होगा, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे पेशेंस आपके चेक होंगे, मार्केट आपके पेशेंस चेक करेगा। तो अगर आपका प्रॉपर स्टॉप लॉस यहाँ का है तो डेफिनेटली आप पैसा कमाने वाले हो, बट अगर आपने यहाँ जैसे कहीं एंट्री करते एंड यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस एक बार हिट हो जाता एंड उसके बाद यहाँ पे आप का मतलब आपको री एंट्री मिलती, बट इस री एंट्री के चक्कर में दोस्तों बहुत से लोग लॉस कर जाते हैं। इसलिए दोस्तों अपना आपको सिस्टमेटिक लॉस रखना है, अपना सिस्टमेटिक लॉस रखना है, वेट करना है, पेशेंस रखना है ब्रेकआउट का। यहाँ पे देखो ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट किया, इस वाली कैंडल पे अगर आप एंट्री बनाते इस वाली कैंडल पे तो आप देख पा पाओगे यहाँ पे आपको कितना अच्छा रिटर्न देखने को मिला। तो ऑलवेज ये पैटर्न दोस्तों कहाँ बनेगा, टॉप पे पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। सो now कोई और पैटर्न भी हम डिस्कस कर लेते हैं, जहाँ पे ये देखो यहाँ पे भी फॉर्म हुआ, बट यहाँ पे आपको ज़्यादा बड़ा टारगेट नहीं देखने को मिला। ये देखो दोस्तों यहाँ पे एक टॉप बनाया, उसके बाद डबल टॉप बनाया, उसके बाद ये देखो यहाँ पे आपको ज़्यादा बड़ा टारगेट नहीं देखने को मिला। आप यहाँ पे आपका क्या होगा दोस्तों, इस वाले पॉइंट पे आपका स्टॉप लॉस हिट होने वाला है। सो now हमने एग्जांपल देख लिए यहाँ पे। एंड दोस्तों आपको जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि आपको तीन तरीके से हम बताने वाले हैं, उस तरीके से हमने आपको यहाँ पे बताया। एंड आपको तीनों तरीके लाइव मार्केट पे देखना है, समझना। आप पहले आप अपनी नोटबुक पे तीनों पैटर्न बना लो, जैसे तीन तरीके से मैंने आपको बताया, जैसे थर्ड वन ये हो गया एंड उसके बाद सेकंड वन ये हो गया एंड जो फर्स्ट हो गया सिंपल। इसको तो सब लोग आइडेंटिफाई कर पाएंगे, बट ये वाले जो दो हैं इसको बहुत रेयर लोग ही आइडेंटिफाई कर पाते हैं। अगर आप प्राइस एक्शन देखोगे तो डेफिनेटली आप सीखने वाले हो। अगर हम प्राइस एक्शन के वे में बात करें, अगर पैटर्न ना देखें तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, क्लियर आउट कर दूँ आपको, क्योंकि डाउट कोई भी नहीं रहना चाहिए। देखो यहाँ से इसको ग्रीन करते हैं। बायर की स्ट्रेंथ थी, मार्केट अपसाइड लेकर गए, सेलर्स ने थोड़ा डाउन किया, बट यहाँ से बायर्स ने पुश किया, बायर्स ने पुश किया, यहाँ पे बायर्स की स्ट्रेंथ ज़्यादा थी तो यहाँ पे भी बायर की स्ट्रेंथ ज़्यादा है। तो अगर सेलर की इस पर्टिकुलर जोन पे स्ट्रेंथ है तो यहाँ से मार्केट डाउन साइड की तरफ ही लेके जाएगा, बट अगर बायर की स्ट्रेंथ रहेगी तो यहाँ पे देखो बायर यहाँ से थोड़ा डाउन लेके आएगा, बट यहाँ कहीं से वापस अप साइड की तरफ लेकर के चला जाएगा। तो वहाँ पे किसकी स्ट्रेंथ हो जाएगी, बायर्स की। सो now guys, उम्मीद करता हूँ आपको ये पैटर्न सीरीज समझ आ रही होगी। अगर समझ आ रही है देखो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। अगर आपको कोई भी डाउट आ रहा है, चीज़ें समझ नहीं आ रही है, बट अगर आपके लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा हो एज ए बिगिनर अगर आप देख रहे हो तो प्लीज़ आप कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि हम आपको बिल्कुल बिल्कुल ईजी वे में समझाने की कोशिश कर रहे हैं। सो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वेट करें नेक्स्ट पार्ट का, बहुत गजब का पैटर्न नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो मिलते हैं आपको और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।